नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट डेटा मैं आपके लिए लाया हूं और ये डेटा पूरी तरीके से नेक्स्ट वीक मार्केट को ड्राइव करेगा। तो अगर आप देखेंगे तो इन्फ्लेशन का जो ये डेटा है आपके सामने आपको देखने को मिल रहा है कि India inflation likely cooled to three month low. तो अब मैं आपको जो चीज़ बताने जा रहा हूं इसी पे बैंक निफ्टी का मोमेंटम, इसी पे निफ्टी का मोमेंटम, इसी पे फिर निफ्टी का मोमेंटम, इसी पे मिड कैप का मोमेंटम डिपेंड करेगा। क्योंकि आपने देखा कि लास्ट टू वीक या फिर फेब से स्टार्टिंग से ही अगर आप देखेंगे तो अभी तक मूड और माहौल एकदम देखिएगा निगेटिव रहा है। ऊपर की तरफ लोगों ने केवल पैसा गवाया है जिन लोगों ने बाइंग करी है, चाहे बाईस हजार पे मार्केट गया हो, बाईस हजार एक सौ पे भी गया हो, एक सौ बीस पे भी गया हो, डजेंट मैटर, लेकिन लोगों ने वहां पे मूड ऑफ करके केवल पैसा गवाया है। तो इसलिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट मैं ला रहा हूं। थ्री मंथ लो जनवरी, ये पोल्स बता रहे हैं। अब ये एग्जैक्टली आपको समझना पड़ेगा कि ये पोल्स में कितना डेटा है, क्या बता रहे हैं, कितना आ सकता है, ये सब कुछ इंपैक्ट करेगा ओवरसोल्ड निफ्टी बैंक को। और डेट भी आपको पता होनी चाहिए एटलीस्ट, क्योंकि आपको पता है कि उस पर्टिकुलर दिन पे जब डेटा आ जाता है then after that momentum देखने को मिलता है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पूरी तरीके से आपको पता है डिस्टर्ब कर चुका है बैंकों को, ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स को, मतलब ई बैंकिंग को, और जो भी चीज़ें हैं अगर आपने देखी होंगी तो जैसे ही मॉनेटरी पॉलिसी आई है उसके बाद मार्केट एकदम देखिएगा वन वे फॉल आपको देखने को मिला था। जो पर्टिकुलर कमेंट्री, जो रेट कट का सिग्नल हिंट कुछ भी देखने को नहीं मिला, किसमें आपको पता है मॉनेटरी पॉलिसी में। तो ऐसे में ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और ये माना जा रहा है कि रिटेल इन्फ्लेशन का जो डेटा आपको देखने को मिलने वाला है वो अब तीन महीने के लोवेस्ट लेवल पे देखने को मिलने वाला है। अब पहले आपको तीन महीने का डेटा पता होना चाहिए, then after that आप जान पाओगे कि लोवेस्ट कितना है। जनवरी में माना जा रहा है डेटा 5.09% आ सकता है। इसमें दो बातें आती हैं, ये एक्सपेक्टेशन है, अगर इससे ऊपर आ जाता है तो आप समझिएगा कि यहां पे मार्केट को जितना एक्सपेक्टेशन थी उससे ज्यादा आ गया, निगेटिव है, और इससे कम आ जाता है तो वो बहुत बहुत ज्यादा पॉजिटिव है stock market के लिए, क्योंकि पूरा stock market ओवरसोल्ड जोन में देखने को मिल रहा है। अब अगर आप देखेंगे यहाँ पे फूड के प्राइसेस जो हैं राइज हुए हैं, फेवरेबल बेस इफेक्ट है according to the economist polled by the Reuter. ये जो डेटा निकाला गया है वो र्यूटर से निकाला गया है और जो पूरा प्रिडिक्शन है वो इन्फ्लेशन का, कोर इन्फ्लेशन का 3.7% तक का भी यहाँ पे किया गया है। आप देख सकते हो पूरा कि biggest risk in the to the ongoing disinflation. तो अगर आप देखेंगे ये आरबीआई ने भी बहुत आ, करा था, मतलब एक तरीके से इसको हाईलाइट किया था। लेकिन यहाँ पे जो सीपीआई का इन्फ्लेशन का डेटा आपको देखने को मिला according to the Economist in the Feb five eight Reuters poll. तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इन्फ्लेशन का डेटा माना जा रहा है कि, तो अगर आप देखेंगे जो माना जा रहा है कि तीन महीने के लोवेस्ट लेवल पे आता हुआ देखने को मिलेगा। इसके लिए आपको ये पता होना चाहिए कि लास्ट डेटा क्या आया था, 5.44 आ चुका है, 5.69 आ चुका है लास्ट डेटा। और अगर ये डेटा इतना कम होके आ जाता है तो इससे अच्छी अपडेट आपको stock market के लिए देखने को नेक्स्ट वीक नहीं मिल सकती, क्योंकि ये जो डेटा है वो अगर आप देखेंगे तो 44 इकोनॉमिस्ट, यानी कि ये डेटा ऐसा नहीं होता, ये 19-20 होता है, बस इसमें आपको ये देखना लेना है कि ये इससे ज़्यादा ना आए, इससे ज़्यादा आएगा तो एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा आ गया तो लिटिल बिट वो उस तरीके का मोमेंटम नहीं मिल पाएगा, लेकिन इससे कम आ गया या फिर इतना ही आ गया तो, तो इससे अच्छी बात हो ही नहीं सकती। फिर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे that would still be about the four percent, यानी कि जो आरबीआई का टारगेट है उसे चार परसेंट या चार परसेंट के आसपास डेटा लाना है या तो इसके नीचे लाना है। तो ये भी बहुत देखना है कि छः परसेंट से कितनी दूरी पर रहेगा। छः परसेंट से जितना पास रहेगा उतना निगेटिव है, जितना दूर रहेगा उतना ज़्यादा पॉजिटिव है। और जैसे डेटा हिट करेगा मार्केट को वैसे ही आपको देखेगा stock market में तेजी देखने को मिलेगी, क्योंकि अगर डेटा कम होने वाला है, डेटा ईज होने वाला है आफ्टर टू मंथ, तो ये इससे अच्छी बात नहीं हो सकती। तो आप समझ सकते हैं कि stock market के लिए अगले हफ्ते के लिए सबसे इंपॉर्टेंट देखेगा अपडेट है, तो फोकस करिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिए। Thank you so much.